नमस्कार दोस्तों, इंडियन मनी डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. इनकम टैक्स फाइल करना ना सिर्फ हमारी नैतिक जिम्मेदारी है बल्कि कानूनन हमारे लिए जरूरी भी है। इनकम टैक्स फाइल करने की डेट धीरे धीरे नजदीक आती जा रही है, तो ऐसे में मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिससे मैं आपको बताऊं कि इनकम टैक्स फाइल करने में इस साल कौन-कौन से नए नियम आए हैं और कौन-कौन से नियम हैं, कौन-कौन से कायदे हैं जिनका आपको ध्यान रखना है इस साल के अपने टैक्सेस फाइल करने से पहले। इस साल अब तक टैक्सेस फाइल करने की डेट 3 बार एक्सटेंड हो चुकी है। सबसे पहले तो ये जून थर्टीएथ तक थी, फिर जुलाई थर्टी फर्स्ट तक, और अब कहा जा रहा है कि September thirtieth is the last date of filing the tax returns. और अगर आपने अब तक ये टैक्सेस फाइल नहीं किए हैं तो आप कोशिश करें कि इसे थ-, September थर्टीएथ तक ही किसी तरह आप पे कर दें। बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि इस साल भी ये September के आगे और एक्सटेंड होगा, लेकिन मुझे पर्सनली नहीं लग रहा है कि ये डेट दोबारा एक्सटेंड होगी, क्योंकि अब हम लोग कैलेंडर ईयर के आखिरी क्वार्टर में घुस जाएंगे September के खत्म होने के बाद, और मुझे लग रहा है कि चांसेस बहुत ही कम है क्योंकि सरकार के पास अभी बहुत सारे और फोकसेस करने के लिए मुद्दे हैं। तो ऐसे में आप कोशिश करें कि आप September थर्टीएथ के पहले ही अपने टैक्सेस को बिना मिस किए फाइल कर दें। अगर आप अपने टैक्सेस को ड्यूली फाइल नहीं करते हैं तो आपके साथ 3 चीजें होंगी। सबसे पहले तो आपको इनकम टैक्स का एक नोटिस मिलेगा और उसके बाद में हो सकता है कि आपके ऊपर स्क्रूटनी हो, आपके ऊपर कड़ी कार्रवाई होने की संभावना थोड़ी बढ़ जाएगी। तो आप कोशिश करें कि आप टाइमली पे कर दें, क्योंकि ड्यू डेट के बाद टैक्सेस फाइल करना एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होता है और ये बहुत ही स्पेशल केसेस में ही अलाउ किया जाता है। अगर आप September थर्टीएथ से लेकर दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक अपने टैक्सेस को फाइल नहीं करते हैं तो आपके ऊपर पांच हजार रुपए की पेनल्टी चार्ज की जाएगी। अगर आपने दिसंबर थर्टी फर्स्ट से लेकर मार्च थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक अपने टैक्सेस फाइल नहीं किए हैं तो आपके ऊपर दस हजार रुपए की पेनल्टी चार्ज की जाएगी। और अगर आप एक ऐसे टैक्स पेयर हैं जिनकी इनकम पांच लाख रुपए तक की बनती है, तो अगर आप थर्टी फर्स्ट मार्च तक ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक अगर आप अपने टैक्सेस को फाइल नहीं करते हैं तो आपको एक हजार रुपए की पेनल्टी देनी पड़ेगी। अगर आप फाइनेंशियल ईयर 19 September के अपने टैक्सेस को फाइल करना चाहते हैं तो अब आपके ऊपर दस हजार रुपए की पेनल्टी चार्ज की जाएगी। और अगर आपके कुछ रिफंड्स आने वाले हैं जो आपको लग रहा है कि टीडीएस जो आपने साल भर पे किया है अलग-अलग जगह पर जो आपका टीडीएस कटा है, जो पैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो पैसे आपको इस साल आपके टैक्सेस फाइल करने के बाद ही मिलेंगे। तो कोशिश करें कि आपने टैक्सेस को आप, आप ड्यूली फाइल कर दें ताकि आपको जो टीडीएस है उसको आने में आपको किसी भी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े, क्योंकि टैक्स डिपार्टमेंट आपको इंटरेस्ट पे करता है आपके रिफंड्स पर आपके डेट ऑफ फाइलिंग से। तो कोशिश करें कि आप किसी भी तरह से उसे उस ड्यू डेट के अंतर्गत भर दें ताकि जो आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है अपने टीडीएस पर वो सुनहरा मौका आप ना गवा दें और अपने इंटरेस्ट को भी कमाएं। और कोशिश करें कि आप किसी भी तरह की पेनल्टी को अपने ऊपर ना आने दें और ड्यूली अपने सारे टैक्सेस को फाइल कर दें। और कोशिश करें कि आप किसी भी तरह की टैक्स चोरी ना करें। हम लोगों की टेंडेंसी होती है कि हम लोग कोशिश करते हैं कि अपनी टैक्सेस को कम करने की कोशिश करते हैं। हम लोग अपने सीए को बात करते हैं कि यार किसी भी तरह से टैक्सेस बचा ले हमारे, लेकिन, अ, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसा ना करें दो कारणों से। सबसे पहला तो यह कि आपका जो ग्रोथ है ना वो आपको दिखेगा आपके वेल्थ के साथ। अगर आपने मान लीजिए इस साल पांच लाख तक की आपकी इनकम हुई, अगले साल आपकी सात लाख तक की इनकम हुई, लेकिन अगर आप दोबारा पांच लाख ही दिखा रहे हैं तो आपका एक ग्रोथ नहीं दिखेगा। तो कोई भी इंसान को, किसी भी तरह की फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं होगा, और क्योंकि आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं बनेगा तो किसी भी तरह के जब आप लोन लेने के लिए जाएंगे तो आप लोगों को कहा जा, आपने सुना ही होगा कि कहा जाता है कि आपको तीन साल के अपने रिटर्न्स दिखाने पड़ते हैं किसी भी तरह के लोन को लेने के पहले। होम लोन हो गया या किसी भी तरह का अलग लोन हो गया, बिजनेस लोन हो गया। तो ऐसे में अगर आपने अपने टैक्सेस ही फाइल नहीं किए, अगर आप अपने इनकम ही पांच लाख तक की बता रहे हैं, तो कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर कोई भी बैंक आपको लोन क्यों देगी? वो बोलेंगे कि यार ये बंदा तो पैसे कमा ही नहीं रहा है, ये बंदा तो बिजनेस भी कर रहा है तभी पांच लाख तक की इनकम दिखा रहा है, तो कोई भी आपको लोन नहीं देगा। तो कोशिश करें कि आप अपने टैक्सेस को फाइल करें और अपने रियलिस्टिक नंबर्स को दिखाएं अपने टैक्सेस में, ताकि ना सिर्फ आपको खुद अच्छा लगे बल्कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, किसी और संस्था को भी आपके ऊपर ट्रस्ट हो और आपको और बड़ा बनने में वो मदद कर सके। ये था आज का वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। और आपके कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट्स में आके दे सकते हैं। इस वीडियो के पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप हमारे आने वाली किसी भी अपडेट को मिस ना करें। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।
बाप कहता है मेरे बेटे को नहीं पता है पैसे की कीमत। बेटा कहता है मेरे पिता ने नहीं बनाई है पर्याप्त संपत्ति मेरे लिए। अतीत अतीत है, आप नहीं बदल सकते अतीत को, पर आप निर्माण कर सकते हैं भविष्य का। दस लाख परिवार बना रहे हैं अपना भविष्य फाइनेंशियल ffreedom App के साथ। क्या आप निर्माण करना चाहते हैं? शुरू करें अपनी यात्रा अमीर बनने की फाइनेंशियल ffreedom App के साथ। बुद्धिमान बनो, अमीर बनो।